हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग the parrot and the mango का क्वेश्चन आंसर अध्ययन करने वाले हैं, जो class 8 का लेसन नंबर 2 है। तो मैंने lesson number 1 the skill of judging का क्वेश्चन आंसर अपलोड कर दिया है। तो चलिए बिना देरी करते हुए इसके क्वेश्चन आंसर को देखते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि where was the parrot flying, जो तोता था वो कहाँ उड़ रहा था। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं। तो आंसर देखिए यहाँ से शुरू है, the parrot was flying in the sky. ठीक है, जो तोता था वो आकाश में उड़ रहा था। The parrot was flying in the sky. चलिए अब इसके अगले क्वेश्चन को देखते हैं। इसका जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि where did, what did he see while flying, जब वो उड़ रहा था तब उसने क्या देखा। जो तोता था जब आकाश में उड़ रहा था तो उसने क्या देखा। तो चलिए अब दूसरे नंबर वाले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। Will he was flying, जब वो उड़ रहा था, ही, ही यहाँ पर देखिए ही सा होगा, ठीक है, S A W, he saw it was a mango tree, he saw it was a mango tree, there were, there were lovely yellow mangoes hanging from the branches. Okay, तो उसने देखा जो, आ, क्या बोलते हैं, जो पैरेट था उसने देखा कि आम का पेड़ था और जिस पर बहुत ही प्यारे प्यारे आम जो थे उसके डालियों पर लटके हुए थे। तो while he was flying he saw it was a mango tree, there were lovely yellow mangoes hanging from the branches. Okay, चलिए अब इसके तीसरे क्वेश्चन का अध्ययन करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि why did his mouth watered, उसके मुंह में पानी क्यों आ गया। ठीक है, उसके मुंह में पानी क्यों आ गया, चलिए अब इसको भी देख लेते हैं। तो इसका आंसर ये है, there were lovely yellow mangoes. ठीक है, वहाँ पर बहुत सारे प्यारे प्यारे आम थे, हंगिंग फ्रॉम द ब्रांचेस, जो, जो डालियों पर लटके, लटके हुए थे। सो हिज माउथ वाटर्ड, इसलिए ये सब कुछ देख करके उसके मुंह में पानी आ गया। तो एक बार फिर से, there were lovely mangoes hanging from the branches, यहाँ पर फुल स्टॉप है। सो हिज माउथ वाटर्ड, इसलिए उसके मुंह में पानी आ गया। उसका अगला क्वेश्चन देखते हैं 4 नंबर वाला कि what happened when he was about to perch on the tree, जब वो पेड़ पर बैठने ही वाला था तब क्या हुआ। चलिए अब इसके भी आंसर को देखते हैं। As he was about to perch on the tree, वह जैसे ही पेड़ पर बैठने वाला था, it heard काव काव गो अवे फ्रॉम हेयर, तो उसने सुना काव काव कि तुम यहाँ से चले जाओ। ठीक है, उसने यही सुना। एक बार फिर देख लीजिए, as he was about to perch on the tree It heard caw caw go away from here, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अगला question, what did the parrot do, तोता ने क्या किया? तो अब देखिए यहाँ से हम लोग का है तोता ने क्या किया, he took up a string of the ball and flew and flew the high towards the mango tree. ठीक है, यहाँ पर फिर से देख लीजिए आप लोग, he took the string of the of the balloon and flew high towards the mango tree. Okay, अभी और भी है थोड़ा सा, सॉरी सॉरी थोड़ा सा आंसर मिस्टेक हो गया। What did the parrot do, इसका आंसर ये है कि it picked the balloon with its beak. यहाँ से देखिए, it picked the balloon with its beak, इसने जो तोता था उसने एक बैलून को अपने चोंच में दबा लिया, उठा लिया। Blast went on the balloon with a loud noise, और इस तेज आवाज़ से उसे ब्लास्ट कर दिया। The the crow the crow was very very scared it and flew away the tree. जो कौवा था वो इससे बहुत ही डर गया, घबरा गया और वो वहाँ से उड़ गया। तो ये जो फोर नंबर वाला, जो फाइव नंबर वाला है कि what did the parrot do, उसका जो आंसर है वो ये है। चलिए अब उसका अगला क्वेश्चन देखते हैं कि how could the parrot got got the mango, जो जो तोता था वो उसने आम को कैसे पाया? तो इसका आंसर है he got the mango with with his idea, उसने उसने अपने आइडिया से आम को पाया। ठीक है, he got the mango with his idea, उसने अपने आइडिया से जो आम था उसको पा लिया। अगर वो आइडिया नहीं लगाता तो शायद वो आम को नहीं पा पाता। तो इस तरह से जो ये क्वेश्चन आंसर था इसका वो पूरी तरह से पूरा हो गया है। अब मैच द फॉलोइंग में देखिए आप लोग का जो है टर्मेंट का जो है श्योर में जाएगा, यानी इमली का खट्टा में जाएगा, ग्रेप्स का जो है आपका जूसी में चला जाएगा और एप्पल का जो है आपका स्वीट में चला जाएगा। लैंग्वेज प्रैक्टिस में कुछ हम लोग को करना है नहीं, इसलिए इसमें कुछ एक्सरसाइज करना है नहीं। तो आई होप कि ये वीडियो भी आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और काफ़ी कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए इसी तरह से मिलते हैं किसी और अन्य वीडियो में इसके लेसन नंबर थ्री में। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।